Hey guys, welcome back to my channel. So I know मैं बहुत टाइम के बाद वीडियो पोस्ट कर रही हूँ, लेकिन अब मैं ट्राई करूँगी कि वीक में एक वीडियो एटलीस्ट मैं अपने चैनल पे अपलोड करूँ। सो, आज का जो लुक है वो बहुत ही Trendy न्यूड ब्राउन लुक है। ये किसी भी स्किन टोन पे बहुत अच्छे से जाता है। अगर आप बहुत फेयर स्किन टोन हो तो भी आपके स्किन पे अच्छा लगेगा, मीडियम डार्क किसी भी स्किन टोन पे ब्राउन कलर बहुत परफेक्ट लगता है। पहले मैंने किया है आईब्रो फिलिंग, उसके बाद मैं डर्मा पैलेट से डर्मा पैलेट के लाइट कंसीलर से आईलिड को फिल कर रही हूँ। आप कोई भी थिक बेस यूज़ करते हो ना तो आपके आई मेकअप का कलर बहुत अच्छा दिखता है। उसके बाद मैंने लिया है एक ब्राउन कलर और उससे मैं ट्रांजिशन शेड बना रही हूँ। नेक्स्ट मैं ट्रांजिशन शेड के नीचे डार्क ब्राउन कलर का आई शेडो लगा रही हूँ। इससे आपकी आईज़ और ज़्यादा डिफाइन हो जाती है। फिर मैंने किया है इनर कॉर्नर हाईलाइट। अब मैं मेटालिक आई शेडो फिंगर से अप्लाई कर रही हूँ। फिंगर से अप्लाई करने से आपका आईज़ पे पिगमेंटेशन अच्छा आता है। अगर आप ब्रश से कंफर्टेबल हो कोई दिक्कत नहीं है, आप कर सकते हो। उसके बाद मैं यहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ ग्लिटर। ग्लिटर से आपकी आईज़ अच्छी शाइनी लगने लगती है और थोड़ा सा डिटेलिंग भी ऐड हो जाता है। अगर आप ग्लिटर नहीं लगाना चाहते हो या नाइट पार्टी नहीं है, डे इवेंट है, तो आप ग्लिटर स्किप भी कर सकते हो। नेक्स्ट मैं अप्लाई कर रही हूँ आईलाइनर। आईलाइनर जब भी आपको विंग या कैट आईलाइनर बनाना हो तो आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है कि जो आपका ऊपर वाला हिस्सा है, आउटर कॉर्नर है, वो थोड़ा सा मोटा और इनर कॉर्नर वाला साइड आपका पतला होना चाहिए। उसके बाद फिर आपको प्रॉपर एक शेप देने के बाद फिर विंग वाली लाइन ड्रॉ करनी है और विंग वाली लाइन एकदम आराम से धीरे धीरे आपको ड्रॉ करनी है, क्योंकि अगर आपका साइड का कॉर्नर ख़राब हो गया तो आपका आई मेकअप पूरा मेसी हो सकता है और फिर आपको उसको ठीक करने में काफ़ी टाइम लग जाएगा। तो आप थोड़ा धीरे धीरे आराम से आप लाइनर वाला जो स्टेप है वो कर सकते हो। जैसा कि आप देख सकते हो मेरा आईलाइनर लग गया है। अब मैं ब्लैक आई शेडो की हेल्प से थोड़ा सा उसको और ज़्यादा इंटेंस कर रही हूँ। नेक्स्ट मैंने लगाया है orange colour corrector. Orange colour corrector लगाने के बाद अगर आप ब्लेंडर से ब्लेंड कर दोगे तो उसका जो भी एक्सेस अमाउंट होगा वो आपके ब्लेंडर में आ जाएगा और आप फिर इसको अच्छी तरीके से फाउंडेशन से हाइड कर पाओगे, क्योंकि कलर करेक्शन के लिए आपके स्किन में बस कलर आना ज़रूरी है, उसका पिगमेंटेशन ज़रूरी नहीं है कि आप उसको लेयर्स पे लेयर लगाते जाओ। नेक्स्ट मैं अप्लाई कर रही हूँ फाउंडेशन। ये मैंने लिया है शार्लेट टिलबरी का और ये बहुत अच्छा फाउंडेशन है, बहुत अच्छा फिनिशिंग देता है, कवरेज भी अच्छा है। अगर आप ऑयली स्किन पे काम कर रहे हो तो ये वाला फाउंडेशन बेस्ट रहेगा ऑयली स्किन के लिए, क्योंकि ये काफ़ी ड्राई फाउंडेशन है। इसका फार्मूला थोड़ा बहुत हुदा ब्यूटी जैसा ही है।
Guys, जब भी आप फाउंडेशन लगाते हो एक चीज़ का ध्यान रखना कि आपका जो ब्लेंडर हो वो थोड़ा सा गीला हो, डैम ब्यूटी ब्लेंडर हो, और आपको डैप डैप मोशन पे आपको पूरा फाउंडेशन ब्लेंड करना है। ड्रैग करोगे आपका जो फाउंडेशन है वो स्किन से निकल जाएगा और अनइवन लगेगा। तो आप डैप डैप मोशन में अप्लाई करो और आपका जो ब्यूटी ब्लेंडर है वो डैम होना चाहिए, बहुत ज़्यादा गीला नहीं होना चाहिए और एकदम ड्राई भी नहीं होना चाहिए। जब आईज़ के कॉर्नर के पास ब्लेंड करते हो तो आप बहुत ध्यान से करना, ऐसा ना हो कि आप आई शेडो के ऊपर अपना फाउंडेशन लगा दो और आपका आई मेकअप ख़राब हो जाए। उसके बाद नेक कर, कवर करना बहुत ज़रूरी है। बहुत टाइम बहुत लोग सिर्फ फेस पे फाउंडेशन लगा लेते हैं, नेक छोड़ देते हैं। इससे भी आपका जो ओवरऑल लुक है वो अनइवन लगता है, फेस थोड़ा सा ब्राइट और नेक आपका थोड़ा सा डार्क लग सकता है। आप स्टेप्स देख सकते हो, मैंने छोटे-छोटे डॉट्स में फाउंडेशन लगाया, उसके बाद मैं डैप डैप करके उसको अच्छी तरीके से ब्लेंड कर रही हूँ। जब आप अंडर आइज़ में फाउंडेशन ब्लेंड करते हो तो आप ध्यान देना कि आपका जो ब्लेंडर है वो आँखों में ना लगे। आपको आई मेकअप भी संभालना है और आपको आइज़ भी संभालना है, स्पेशली तब जब आप किसी और का मेकअप कर रहे हो, जब आप क्लाइंट्स कर रहे हो। मेकअप में बेस बहुत इंपॉर्टेंट होता है, इसीलिए बहुत आराम आराम से अच्छी तरीके से आप बेस को स्किन में ब्लेंड करो। अगर आप अच्छी तरीके से स्किन में फाउंडेशन को ब्लेंड नहीं करोगे ना तो आपका जो मेकअप है वो बाद में क्रैक हो सकता है, केकी और ड्राई लग सकता है। इसीलिए जब आप फाउंडेशन ब्लेंड कर रहे हो ना तो थोड़ा सा टाइम लेके आराम आराम से अच्छी तरीके से हर एरिया चेक कर लो और अच्छी तरीके से ब्लेंड करो। अगर किसी के अगर किसी को अंडर आइज़ में लाइन ज़्यादा है, स्माइल लाइन ज़्यादा है, तो उसका ये एक टिप है कि आप क्या करो ना, स्माइल लाइंस के पास से फाउंडेशन थोड़ा सा निकाल दो, इससे आपकी जो स्माइल लाइंस है वो नहीं आएगी। नेक्स्ट मैं कर रही हूँ हाईलाइट। ये वाला स्टेप आप तभी करना जा जब आप कोई हैवी मेकअप या हैवी लुक कर रहे हो। अगर आपको नॉर्मल लाइट मेकअप करना है, एवरीडे मेकअप करना है, तो आप हाईलाइट स्किप भी कर सकते हो। अगर आप हाईलाइट कर रहे हो तो मैंने आपको बता दिया है प्लेसमेंट, आप देख लो। अंडर आइज़ में, नोज़ के एरिए पे, लिप्स के ऊपर, चिन पे और फोरहेड पे आपको हाइलाइटर अप्लाई करना है। उसके बाद सेम आराम आराम से धीरे धीरे आपको ब्लेंड करना है, स्पेशली तब जब आप अंडर आइज़ का जो हाइलाइटर है वो ब्लेंड कर रहे हो तो, और क्लाइंट कर रहे हो तो आपको और भी ध्यान रखना है। उसके बाद मैं लगा रही हूँ ब्लश। ब्लश मैंने लिपस्टिक को ही एज अ ब्लश अप्लाई किया है और नेक्स्ट उसी के नीचे मैं कर रही हूँ कॉन्टोर। फेस कॉन्टोरिंग से आपका फेस थोड़ा सा पतला और फेस में डायमेंशन आ जाता है, क्योंकि हम कलर करेक्शन करते हैं, फाउंडेशन लगाते हैं तो हमारा जो फेस है वो एकदम फ्लैट लगने लगता है। उसको थोड़ा सा डिफाइन करने के लिए हम लोग कॉन्टोर करते हैं और कॉन्टोर जितना आप शार्प करना चाहो कर सकते हो।
और आपको जितना फेस पतला दिखाना है उस हिसाब से आप कॉन्टूर कर सकते हो। अगर फेस ऑलरेडी बहुत पतला है, डिफाइन है, तो उसमें ज़्यादा कॉन्टूरिंग की ज़रूरत नहीं है। फिर आप क्रीम कॉन्टूर स्किप करके डायरेक्टली ब्रॉन्ज़र भी कर लोगे तो वो फेस में एक अच्छा खासा डायमेंशन ऐड कर देगा।
इस जो मैंने क्रीम कॉन्टूर और ब्लश लगाया था उसको मैंने अच्छी तरीके से ब्लेंड कर दिया। उसके बाद पाउडर करने के बाद अब मैं ब्लश का जो कवरेज है वो थोड़ा सा बिल्ड कर रही हूँ पाउडर ब्लश की हेल्प से। अगर आपका भी क्रीम ब्लश पाउडर लगने के बाद थोड़ा सा फेड हो जाए तो आप भी पाउडर ब्लश से उसको अच्छी तरीके से बिल्ड कर सकते हो ताकि आपका जो ब्लश है वो नज़र आए।
डिटेलिंग के लिए थोड़ा सा मैंने चिन पे और नोज़ पे भी ब्लश लगाया है। ये इतना पिंक पिंक नहीं नज़र आएगा क्योंकि इसके ऊपर हाइलाइटर आ जाएगा। और सेकंड जो मेरे पास, अ, ब्रश में लेफ्ट आउट हो गया था मैंने वो ही जस्ट अप्लाई किया है। उसके बाद मैं लगा रही हूँ हाइलाइटर। हाइलाइटर आपको फेस के हाई पॉइंट्स पे लगाना है। मैंने चीक बोन का जो एरिया होता है वहाँ पे हाइलाइटर अप्लाई किया है। उसके बाद चिन पे अप्लाई किया है। देखो कितना अच्छा सा फेस पे शाइन आ रहा है। हाइलाइटर आप कम ज़्यादा लगा सकते हो आपके, अ, जो भी, अ, इवेंट है उसके हिसाब से। अगर आपका नाइट इवेंट है आप हाइलाइटर अच्छा ज़्यादा लगा सकते हो। डे इवेंट में आप थोड़ा सा हाइलाइटर कम रख सकते हो। और अगर आपको एकदम फेस मैट चाहिए तो आप हाइलाइटर स्किप भी कर सकते हो। गाइस नेक्स्ट मैंने पिंक काजल लगाया क्योंकि लुक टोटली ब्राउन हो रहा था। ब्राउन लिपस्टिक भी मैं अप्लाई करने वाली हूँ तो इसीलिए मैंने अंडर आइज़ में मैंने पिंक काजल लगा के पिंक आई शेडो के साथ मैंने काजल को थोड़ा सा स्मच कर दिया है। अब मैं कर रही हूँ इनर कॉर्नर्स पे हाईलाइट, इससे भी आपकी आईज़ बहुत अच्छे से डिफाइन हो जाती है। अब मैं अप्लाई कर रही हूँ मस्कारा। मस्कारा आपको हेल्प करता है आपके फॉल्स और रियल लैशेस को मिक्स करने में, नहीं तो आपके फॉल्स और रियल लैशेस अलग-अलग नज़र आते हैं। नेक्स्ट मैं अप्लाई कर रही हूँ लिपस्टिक। ये बहुत ही ब्यूटीफुल सा ब्राउन शेड मैंने लिया है। लिपस्टिक में अगर आप लिप लाइनर यूज़ नहीं कर रहे हो तो आप ब्रश की हेल्प से लिप्स में प्रॉपर एक अच्छी सी लाइन ड्रॉ कर सकते हो पहले। उसके बाद उसको आप जब फिल करोगे ना तो आपकी शेप एकदम प्रॉपर आएगी। तो आप ये तरीका अपना सकते हो अगर आपके पास लिप लाइनर नहीं है तो। आप देख सकते हो कितना ब्यूटीफुल सा शेड है और जो लिप का शेप है वो भी एकदम परफेक्ट आया है। ब्रश की हेल्प से क्या होता है ना गाइस, आपका कंट्रोल थोड़ा सा ज़्यादा रहता है। अगर आप डायरेक्टली एप्लीकेटर का यूज़ करोगे ना तो आपका जो लिप का शेप है वो बिगड़ सकता है। अगर आप दूसरों को कर रहे हो तो इसमें तो आपको और भी ज़्यादा ध्यान रखना है। उसके बाद मैंने क्या किया, लिप के शेप को और ज़्यादा डिफाइन करने के लिए कंसीलर की हेल्प से अच्छी तरीके से शेप दे दिया।
सो गाइज़ ये है फाइनल लुक। आप ये लुक किसी भी इवेंट पे रिक्रिएट कर सकते हो और अगर आप ये लुक रिक्रिएट करते हो तो INSTAGRAM पे मुझे टैग ज़रूर करना। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आप मुझे वहाँ फॉलो करना चाहते हो तो आप मुझे फॉलो कर सकते हो।
और मैं मेकअप की बुकिंग्स भी लेती हूँ। अगर आप मुंबई से हो तो आप अपने किसी भी पार्टी या फिर वेडिंग इवेंट के लिए मुझे बुक कर सकते हो। फिर मिलूँगी अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। बाय।